हेलो दोस्तों, तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा कि Haochen यहाँ इटर्निटी टावर में फर्स्ट फ्लोर के लास्ट ट्रायल को देने के लिए एक रूम में इंटर हो गया, जहां पर उसकी मुलाकात इलेक्ट्रोलक्स के 12 गार्ड्स में से फ्लेम गार्ड्स और साथ ही साथ आइस गार्ड से हो गई थी, जिनमें से फ्लेम गार्ड Haochen से कहता है कि अगर तुम मेरे एक अटैक को भी ब्लॉक कर पाए तो मैं तुम्हें अपने मास्टर के तौर पर एक्सेप्ट कर लूंगा। और इसके बाद हम देखते हैं कि लगातार उसने कई दफा Haochen को जान से मार डाला। Haochen बार बार फेल होने के बावजूद भी वापस से ट्रायल को कंप्लीट करने के लिए पहुंच जाता था, इवन कि उसे बहुत ही ज्यादा तकलीफ भी हो रही थी। पर हार ना मानते हुए आखिरकार हम देखते हैं कि Haochen ने यहाँ किसी तरह फ्लेम गार्ड को हरा दिया, साथ ही सर वो आइस गार्ड को भी हरा देता है, यानी कि अब उन दोनों ने ही Haochen को अपने मास्टर के तौर पर एक्सेप्ट कर लिया। अब आगे तो नेक्स्ट एपिसोड की शुरुआत बिल्कुल उसी सीन से शुरू होती है जहां Haochen रूम से बाहर आ गया, उसके हाथ में एक स्नोफ्लेक है। Haochen के दोस्तों यहाँ पर Haochen को देखकर काफी ज्यादा सरप्राइज होते हुए कहते हैं कि Haochen आखिर ये क्या है। सैमी ने तो आगे की तरफ बढ़ते हुए यहाँ Haochen से वो स्नोफ्लेक अपने हाथों में ले लिया था, पर उस स्नोफ्लेक का वजन इतना ज्यादा है कि सैमी जमीन में गड़ गया। ये देखकर तो उसके बाकी के दोस्त बहुत ही ज्यादा सरप्राइज हो जाते हैं कि इतने छोटे से स्नोफ्लेक का वजन इतना ज्यादा कैसे हो गया। साथ ही साथ हम देखते हैं कि यहाँ पर Haochen के फ्लेम गार्ड और आइस गार्ड भी बाहर निकल आए थे, जिनकी पावर्स बहुत ही ज्यादा खतरनाक थी। उनका ये ऑरा महसूस करके तो ज़ियाओयन घबराते हुए फौरन जाकर छुप गया, जबकि Haochen के दोस्त भी हैरान परेशान सामने खड़े थे। तभी उन दोनों में से आइस गार्ड यहाँ पर Haochen को आका के नाम से पुकारते हुए कहता है कि आका भी के लिए स्नोफ्लेक को मैं अपने पास रख लेता हूँ। यहाँ आका का वर्ड सुनकर तो Haochen के दोस्त हैरान होते हुए कहते हैं कि अभी इन दोनों ने ये तुम्हें क्या कहा, जिस पर Haochen उन दोनों गार्ड्स को अपनी इटर्नल मेलोडी लॉकेट में रखते हुए इन्हें बताता है कि इन दोनों ने मुझे अपने मास्टर के तौर पर एक्सेप्ट कर लिया है, यानी कि अगर फ्यूचर में किसी भी फाइट के दौरान मुझे इन लोगों की जरूरत पड़ी तो ये लोग मेरी मदद करने के लिए आएंगे, और यही स्टाइल का रिवार्ड था। जो सुनकर तो लिंजुआन और सेमी एक्साइटेड होते हुए कहते हैं कि लीडर तुमने तो कमाल कर दिया, ये बहुत ही ज्यादा कूल है। तभी गॉड इलेक्ट्रोलक्स भी यहाँ पर Haochen को कॉन्ग्रेचुलेशन बोलते हुए कहता है कि तुमने फर्स्ट फ्लोर को अच्छे से सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया, अब नेक्स्ट फ्लोर में जाने का वक्त आ चुका है। साथ ही इलेक्ट्रोलक्स उन गार्ड्स के बारे में Haochen को बताता है कि मेरे पास इस तरह के टोटल ट्वेल्व गार्ड्स हैं, जिन सबके सबका लेवल नाइन से ज्यादा अबाव है, लेकिन अभी के लिए चूंकि तुमने उन्हें हासिल किया और तुम्हारा लेवल लो है, इसलिए इन गार्ड्स की पावर्स भी थोड़ी सी सप्रेस हो गई। जैसे जैसे तुम अपनी कल्टीवेशन को बढ़ाते जाओगे ये गार्ड्स भी तुम्हारे साथ साथ स्ट्रॉन्ग होते जाएंगे। ये कहते हुए इलेक्ट्रोलक्स यहाँ पर Haochen के सामने सेकंड फ्लोर के लिए सीढ़ियां ओपन कर देते हैं, जो देखकर तो सेमी एक्साइटेड होते हुए कहते हैं कि अब मजा आएगा, चलो लीडर हम लोग जल्दी से सेकंड फ्लोर पर जाकर फाइट करना शुरू करते हैं। लेकिन तभी अचानक Haochen ने उसे वहीं पर रोक दिया और वो कहता है कि सेकंड फ्लोर पर मेरे जो गार्ड्स इंतजार कर रहे हैं वो इससे ज्यादा ताकतवर होंगे, इवन के सेकंड फ्लोर के ट्रायल्स भी फर्स्ट फ्लोर से ज्यादा डिफिकल्ट होंगे, तो अभी के लिए हम चांसेस नहीं ले सकते। फिलहाल मैं तुम लोगों से यही पूछना चाहता हूँ कि जब मैं अंदर प्रैक्टिस कर रहा था तो तुम लोगों की ट्रेनिंग कैसी रही। कैरन Haochen की ये बात सुनकर जवाब देते हुए कहती है कि हम सब लोगों ने ही प्रैक्टिस करके अपने स्पिरिचुअल पॉइंट्स को सिक्स थाउजेंड तक ले आए। सबसे पहले यहाँ पर सैमी और चेरी अपने स्पिरिचुअल पॉइंट्स के बारे में बताते हैं, जिन दोनों के स्पिरिचुअल पॉइंट सिक्स थे। इसके बाद हम लोगों को कैरन के स्पिरिचुअल पॉइंट्स के बारे में बताया जाता है, जो कि टोटल है 7545। हानियो, लिंसवान और मिस वान के भी यहाँ पर स्पिरिचुअल पॉइंट्स के बारे में हम लोगों को दिखाया जाता है, जो कि सभी सिक्स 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 थाउज़ेंड थे। हाउचेन को अपनी टीम की ये प्रोग्रेस देखकर बहुत ही खुशी हुई, पर तभी अचानक वो अपने माथे को टच करते हुए कहता है कि शायद हाउ मुझे बुला रहा है, लगता है कि उसका इवोल्यूशन स्टार्ट हो गया। जो सुनकर लिंसुआन सरप्राइज होते हुए कहता है कि हाउ यूवी का इवोल्यूशन इस बार वो आखिर किस तरह दिखेगा। चेरी भी आगे की तरफ आते हुए हाउचेन से कहती है कि ब्रदर क्या हम लोग हाउ यूवी को देखने के लिए जा सकते हैं। इवन की कैरन ने भी हाउचेन से कह दिया था कि मैं भी हाउ यूवी की उस दुनिया को देखना चाहती हूँ जहाँ पर वो खुद को इवॉल्व करता है। हाउचेन अपने टीममेट्स को इतना ज्यादा एक्साइटेड देखकर कैरन की बात को नहीं टालता और वो आगे की तरफ जाते हुए यहाँ इन सब लोगों को अपने साथ टेलीपोर्ट करके हाउ यूवी के वर्ल्ड में लेकर जाना शुरू कर देता है, जहां पर ये लोग एक वॉर्म होल का इस्तेमाल करते हुए उस दूसरी दुनिया में खुद को टेलीपोर्ट कर लेते हैं। रास्ते का सफर थोड़ा सा मुश्किल था। कैरन में स्वान और हानियो तो काफी अच्छे से इस दुनिया में आने के बाद लैंडिंग कर चुके थे, लेकिन सैमी, लिंसुआन और चेरी बुरी तरीके से नीचे गिरते हैं। लिंसुआन इससे पहले कि यहाँ इस बारे में शिकायत कर पाता, तभी अचानक उसे पैर से किसी ने पकड़ लिया, जो कि एक बड़ा सा ट्रोल मॉन्स्टर है। ये देखकर लिंसुआन तो परेशान हो गया, जबकि तभी अचानक हानियो उसकी मदद करने के लिए उस ट्रोल को किक करते हुए साइड पर पटक चुका। यहाँ साइड पर देखने के बाद इन लोगों को जानने को मिलता है कि सामने से तो कई ज्यादा ट्रोल बीस्ट इन्हीं की तरफ बढ़ रहे थे और वो लोग चिल्लाते हुए कहते हैं कि हम लोग ओशन ग्रिफन को जान से मार डालेंगे। जो देखकर तो ये सब लोग ही हैरान थे। दूसरी तरफ सीन शिफ्ट होकर हाउचेन पर आ जाता है, जो कि टेलीपोर्ट होकर एक अजीब सी जगह पर पहुंच चुका था। यहाँ आने के बाद हाउचेन अपने दोस्तों को आवाज देते हुए उन्हें बुलाने की कोशिश करता है, लेकिन उसके आसपास उसका कोई भी दोस्त मौजूद नहीं था। जो देखकर हाउचेन परेशान होते हुए कहता है कि मुझे जल्द से जल्द अपने दोस्तों से जाकर मिलना होगा। पर तभी जमीन के अंदर से यहाँ हाउयूई निकलकर बाहर आ गया, जो कि अपने सबसे पहले इनिशियल फॉर्म में दिखाई दे रहा था। हाउचेन यहाँ पर हाउयूई को इस तरह से देखकर खुश होते हुए कहता है कि हाउयूई आखिरकार तुम मुझे मिल गए। लेकिन दूसरी तरफ हाउयूई थोड़ा सा अजीब बिहेव कर रहा था, वो हाउचेन पर ध्यान नहीं देता। जो देखकर हाउचेन हैरान होते हुए अपने पास से फौरन फ्राइड फिश निकाल लेता है, क्योंकि वो तो हाउयूई का फेवरेट था। लेकिन दूसरी तरफ हम देख पाते हैं कि हाउयूई यहाँ पर उस फ्राइड फिश को नहीं खा पाता, क्योंकि असल में वो असली हाउयूई था ही नहीं, बल्कि वो तो एक मेमोरी थी जो कि सिर्फ प्ले हो रही है, बल्कि वो हाउचेन को नहीं देख सकती। हाउचेन भी अब तक ये बात समझ गया था कि मैं शायद हाउयूई की मेमोरी वर्ल्ड में हूँ, ये रियल हाउयूई नहीं है। लेकिन ऐसा भी नहीं कह सकते कि इन मेमोरीज का कोई मतलब नहीं, असल में ये हाउयूई का पास्ट है। ये हाउयूई की तब की मेमोरीज है जब हाउयूई हाउचेन से नहीं मिला था। वो काफी जरा क्यूट और शरारती था। हाउचेन को यहाँ पर तभी अचानक थोड़ा सा खतरा महसूस हुआ, जिसे महसूस करते साथ ही वो अपनी सोर्ड को बाहर निकाल लेता है। साथ ही सर हाउचेन अपने मन में कह रहा था कि पता नहीं मेरे दोस्त कहाँ पर होंगे, मैं तो उनसे अपने सोल चेन की मदद से भी लिंक नहीं कर पा रहा। अभी के लिए हाउचेन के पास हाउयूई को फॉलो करने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं था, इसलिए हम देखते हैं कि वो ऐसे ही करना शुरू कर देता है। जबकि हाउयूई भी एक क्यूट से नादान बच्चे की तरह जो सामने आए उसे खा जाता है। उसने तो एक स्कॉर्पियन खा लिया था, जबकि हाउचेन उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं। वो स्कॉर्पियन खाने के बाद हाउयूई को भी इस बात का एहसास हो गया कि स्कॉर्पियन का टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं होता।
पर उसे भूख प्यास लग रही थी, जिसकी वजह से हाउयू समझ नहीं पा रहा था कि आखिर वो क्या करे। वो बेचारा तो इस बंजर सी दुनिया में बुरी तरीके से फंस गया था, भूख प्यास से उसकी हालत खराब हो चुकी थी। Haochen अब चाहकर भी तो इसके लिए कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि ये तो सिर्फ पास्ट की मेमोरीज थी, इसलिए वो भी पास बैठकर सिर्फ हाउयू को देखता हुआ कह रहा था कि बड़ी अफसोस की बात है, हाउयू अपने बचपन में इतनी ज्यादा दुख और परेशानियों से गुजरा है, मुझे इस बारे में बिल्कुल अंदाजा नहीं था। तभी अचानक दूसरी तरफ बारिश होना शुरू हो गई थी, जो कि हाउयू देखकर खुश हो गया। उसे लग रहा था कि अब उसे पीने को पानी मिल जाएगा, पर हाउयू बाहर आकर जैसे ही उस बारिश के पानी को पीने की कोशिश करता है, वो तो एसिड रेन था जो कि उसके मुंह को जला देता है। इस तकलीफ की वजह से हाउयू चिल्लाता हुआ दोबारा से अंदर भाग गया, जबकि Haochen को उसके लिए बहुत ही ज्यादा दर्द महसूस हो रहा था। और तभी अचानक Haochen यहाँ पर एक स्पेयर को तेजी के साथ हाउयू की तरफ बढ़ता हुआ देखता है, जिसे उसने अपनी सोर्ड से रोकने की कोशिश की, लेकिन चूंकि ये एक पास्ट मेमोरी है इसलिए Haochen अभी इसको नहीं बदल सकता। और हम देखते हैं कि वो स्पेयर जाता हुआ हाउयू की बॉडी में लग गया। असल में यहाँ पर काफी सारा स्केलेटन बीस्ट हाउयू को फॉलो कर रहे थे, जो कि अपने स्पेयर्स का इस्तेमाल करते हुए हाउयू को जान से मार देना चाहते हैं। Haochen उन स्केलेटन बीस्ट को चाहकर भी नहीं रोक सकता, जबकि वो स्केलेटन बीस्ट यूं ही आगे की तरफ बढ़ते हुए हाउयू पर अटैक करते हुए कह रहे थे कि हम तुम्हें जान से मार डालेंगे। Haochen हाउयू को यहाँ पर यूं जख्मी हालत में देखकर याद करते हुए कहता है कि अच्छा, तो जब हाउयू Haochen को पहली दफा मिला था तो उसके जख्म इसी वजह से हाउयू को मिले थे। और ये तो कुछ नहीं था, यहाँ पर अनडेड की तीन किंग्स जो कि अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए हाउयू की बॉडी को जला रहे थे, वो इसी तरह से फ्लेम की पावर्स को बढ़ाते हुए हाउयू से कहते हैं कि तुमने हमारी इस दुनिया को जलाकर राख कर दिया, हम तुमसे उसका बदला लेंगे। दूसरा किंग जवाब देते हुए कहता है कि तुमने हमारे हीरोज को जान से मारा है और उनकी इज्जत के लिए मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा। जबकि तीसरा किंग यहाँ पर अपनी फ्लेम का इस्तेमाल करते हुए हाउयू की स्किन को जलाते हुए कह रहा था कि हम तुम्हारे अंदर से सारी नफरत को मिटा देंगे। हाउयू तो उस आग की वजह से काफी बुरी तरीके से तड़प रहा था। तभी अचानक यहाँ पर एक आवाज आती है, जिसके साथ ही एक थंडर तेजी के साथ हाउयू की बॉडी पर गिरी और यही वो थंडर है जिसे Haochen ने यहाँ पर बेचा था और इसी थंडर की वजह से हाउयू टेलीपोर्ट होकर Haochen की दुनिया में आ पाया। यहाँ इसी के साथ हाउयू की पास्ट मेमोरीज खत्म हो जाती है। Haochen एक बंजर सी दुनिया में पहुंच चुका था, उसे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा कि आखिर यहाँ पर उसके आसपास ये सब हो क्या रहा है। तभी अचानक Haochen को यहाँ अपने सामने एक थ्रोन पर किसी तरह का ड्रैगन दिखाई दिया जिसकी आंखें चमक रही थी। शायद यही है असली awesome griffin, god of destruction, जो कि Haochen से कह रहा था कि अपनी किस्मत को एक्सेप्ट कर लो क्योंकि तुम अपनी किस्मत को बदल नहीं सकते। ये कहते हुए अचानक से Haochen के सामने एक दरवाजा ओपन हो गया जिसके अंदर से बहुत ही रोशनी निकल रही थी और वापस से Haochen यहाँ होश में आ गया। जहाँ आंखें खोलते साथ ही Haochen सबसे पहले अपने सामने कैरन को देखता है, जहाँ पर कैरन Haochen से सवाल करते हुए पूछ रही थी कि Haochen क्या तुम ठीक हो। Haochen भी फौरन से उठते हुए कैरन से सवाल करके पूछता है कि कैरन आखिर इस वक्त हम लोग कहाँ पर है। Haochen के अपने इसी सवाल के साथ ही अचानक उसकी नजर पीछे मौजूद एक बड़े से अंडे पर पड़ गई थी जिसके अंदर हाउयू इवॉल्व हो रहा है। इसलिए Haochen तेजी के साथ उठते हुए फौरन से हाउयू के पास आ गया। साथ ही साथ Haochen यहाँ पर कैरन से सवाल करते हुए पूछता है कि आखिर यहाँ पर क्या हुआ था।
जिस पर कैरन हाउचन को बताती है कि जब हम लोग इस दुनिया में आए थे तभी तुम अचानक हमसे गायब हो गए। हम लोगों को पहले तो समझ नहीं आया कि आखिर तुम कहाँ पर गायब हो गए, लेकिन फिर हम लोगों की नजर एक पहाड़ी पर पड़ गई जहाँ पर कई सारे मॉन्स्टर उसी तरफ जाने की कोशिश कर रहे थे, इसलिए हम लोगों ने भी उन्हें फॉलो करते हुए उस पहाड़ी के केव के अंदर आ गए जहाँ पर हमें तुम बेहोशी की हालत में मिले। साथ ही साथ हाउई भी यहीं पर मौजूद था। कैरन की ये बातें सुनकर हाउचिन कैरन से माफी मांगते हुए कहता है कि मुझे माफ कर देना, मैंने तुम्हें काफी जरा परेशान कर दिया होगा। वैसे इस पहाड़ी के बाहर की सिचुएशन कैसी है, जिस पर कैरन बताती है कि अब तक यहाँ पर कई सारे ट्रोल बीस्ट हम पर हमला कर चुके, लेकिन हम लोग जितना हो सके उतनी कोशिश कर रहे हैं कि उन ट्रोल बीस्ट को यहाँ इस केव तक ना आने दे। यहाँ कैरन के ये कहते साथ ही सीन शिफ्ट होकर केव के बाहर आ गया था, जहाँ पर हम देखते हैं कि हाउचन के सारे दोस्त मिलकर अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए ट्रोल बीस्ट को पहाड़ी के ऊपर आने से रोक रहे थे। तभी हाउचन भी यहाँ पर पीछे से आ जाता है, जिसे देखकर चेरी और लिंजुआन तो काफी ज्यादा खुश हो गए और वो लोग कहते हैं कि हाउचन आखिरकार तुम होश में आ गए। जिस पर हाउचन जवाब देते हुए कहता है कि हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरी फिक्र मत करो, ये बताओ कि यहाँ पर सिचुएशन कैसी है। दूसरी तरफ हम सैमी और मिस वान को भी देखते हैं जो कि पहाड़ी से नीचे उतरकर सारे बीस्ट को जान से मार रहे थे। सैमी ने अब तक अपने हैमर का इस्तेमाल करते हुए 353 बीस्ट को जान से मार डाला था, जबकि मिस वान यहाँ पर सैमी को बताती है कि मैं तुमसे आगे हूँ क्योंकि मैंने 357 बीस्ट को जान से मार डाला है। और इसी तरह ये एक दूसरे से कम्पीट करते हुए वहां पर मौजूद बीस्ट को मारते हुए जगह को साफ कर रहे थे। हाउचेन भी पहाड़ी के ऊपर से यहाँ पर अपने दोस्तों को ये सब करता हुआ देख रहा था और वो अपने मन में इरादा करता है कि मुझे भी इनकी मदद करनी होगी, क्योंकि जब तक how you evolve नहीं हो जाता हम किसी को भी इस केव के पास आने नहीं दे सकते। ये कहते हुए हाउचेन यहाँ पर फाइट के लिए तैयार हो गया और तभी कैरन हाउचेन को रोकते हुए कहती है कि हाउचेन जब तुम कोमा में थे तब तुम्हारी काफी सारा स्पिरिचुअल एनर्जी कंज्यूम हो गई, इसलिए तुम्हें फाइट नहीं करनी चाहिए। लिंजुआन भी यहाँ पर हाउचेन के पास आते हुए कहता है कि हाउचेन तुम्हें वैसे फाइट करने की खुद कोई जरूरत नहीं, तुम शायद भूल गए कि तुम्हारे पास दो बहुत ही ज्यादा पावरफुल गार्ड्स है, क्यों ना तुम उनका इस्तेमाल करो। यहाँ पर लिंजुआन की ये बात सुनकर हाउचेन ने अपने फ्लेम गार्ड और आइस गार्ड दोनों को बाहर निकाल लिया था, जिन्हें हुक्म देते हुए हाउचेन कहता है कि मैं तुम लोगों से कहता हूँ कि इस पूरे के पूरे बैटल फील्ड को खाली कर दो, यहाँ तुम्हारे सामने जो भी दुश्मन आए उन सबको मिटा दो। हाउचेन का ये ऑर्डर सुनकर वो दोनों गार्ड्स जवाब देते हुए कहते हैं कि जैसे हमारे आका का हुक्म। ये कहते हुए फ्लेम गार्ड और आइस गार्ड दोनों ही तेजी के साथ जंप करते हुए सीधा नीचे बैटल ग्राउंड में आ गए, जहां उनके नीचे आते साथ ही वहां पर एक बहुत बड़ा एनर्जी ब्लास्ट हो गया। इस एनर्जी ब्लास्ट के कारण भी वहां पर कई सारे बीस जान से मारे गए थे। सैमी और मिस वान को तो समझ नहीं आता कि आखिर ये दोनों है कौन, लेकिन धुआं हटने के बाद उन्हें समझ आ गया था कि अच्छा ये तो फ्लेम गार्ड और आइस गार्ड है, लेकिन इनकी ताकत काफी ज्यादा कमाल की थी। सब लोग ही इनकी फाइट्स को देखने की कोशिश कर रहे थे, जबकि फ्लेम गार्ड यहाँ पर गुस्सा होते हुए कहता है कि तुम लोगों ने मेरे आका को परेशान कर दिया, मैं तुम लोगों को इसके लिए माफ नहीं कर सकता। ये कहते साथ ही वो अपने असुरा किलिंग स्लैश को एक्टिवेट कर लेता है, जहां पर उसका असुरा स्लैश काफी ज्यादा दमदार था और उसने एक स्लैश का इस्तेमाल करते हुए 300 से 420 को जान से मार डाला। लिंजुआन की ये देखकर तो आंखें पटी की पटी रह गई थी और वो सरप्राइज होते हुए कहता है कि ये आदमी तो काफी ज्यादा गुस्से वाला है। दूसरी तरफ हम आइस गार्ड को भी देखते हैं जिसने अपनी स्नो पावर्स एक्टिवेट कर ली थी और वो यहाँ पर अपनी frozen for thousand miles technique का इस्तेमाल करता है।
जिस टेक्निक को इस्तेमाल करने की वजह से आइस गार्ड की रेंज में यहाँ पर जितने भी बीस्ट थे वो सारी की सारी अपनी जगह पर फ्रीज हो गए। लिंजुआन तो यहाँ इन दोनों की ही ताकत देखकर सरप्राइज होते हुए कहता है कि लीडर, आखिर तुमने इन दोनों को अपना गुलाम कैसे बना लिया? ये तो दोनों पूरी तरीके से मॉन्स्टर्स है। लिंजुआन अभी ये सब कह ही रहा था, तभी अचानक हम देखते हैं कि वहाँ जमीन में क्रैक्स पड़ना शुरू हो गए थे, जहाँ जमीन के अंदर से एक बहुत बड़ा ट्रोल किंग निकलकर बाहर आ गया। वो ट्रोल किंग यहाँ पर इन सब मॉन्स्टर का लीडर है और वो गुस्सा होते हुए कहता है कि चलो मेरे साथ आओ और हम लोगों को आज के दिन ऑस्ट्रन ग्रिफन को जान से मारना होगा। उसे यहाँ पर अपने कई सारे बीस्ट को भी दोबारा से अनफ्रीज कर दिया था, साथ ही उसे ऑस्ट्रन ग्रिफन की एनर्जी महसूस हो गई थी। हाउचेन यहाँ इस ट्रोल किंग को देखकर ही समझ गया था कि वो एक लेवल सेवन का मॉन्स्टर है, इसलिए वो अपने दोस्तों से कहता है कि चलो हम सब लोग आगे की तरफ बढ़ते हुए इस ट्रोल किंग को जान से मार डालेंगे। बस पीछे हाउचेन ने सेमी और मिसवान को अकेले छोड़ दिया था ताकि वो इस केव के दरवाजे को प्रोटेक्ट कर सके। ये कहते हुए हाउचेन अपनी लाइट सोर्ड और विंग्स को एक्टिवेट करते हुए तेजी के साथ यहाँ ट्रोल किंग की तरफ बढ़ गया, जहाँ पर हाउचेन के दोस्त भी उसे फॉलो कर रहे थे। सबके सबने ही अपनी पावरफुल एबिलिटीज एक्टिवेट करना शुरू कर दी थी। लिंजुआन तो यहाँ पर अपने फिनिक्स को एक्टिवेट कर लेता है, जबकि दूसरी तरफ हम चेरी को देखते हैं। उसने पहली दफा अपने ट्रिपल लाइफ गेट को एक्टिवेट कर लिया, यानी कि वो एक साथ यहाँ पर तीन बीस्ट को समन कर लेती है। इवन की फ्लेम गार्ड और आइस गार्ड ने भी यहाँ आगे की तरफ बढ़ते हुए ट्रोल किंग पर अटैक्स करना शुरू कर दिए थे, जिस दौरान हाउचेन, कैरन और बाकी के सब दोस्त भी आगे की तरफ बढ़ते हुए उन दोनों गार्ड्स की मदद करते हैं। इन सब लोगों के कंबाइन अटैक्स की वजह से बेशक ही वो ट्रोल किंग थोड़ा सा घायल और कमजोर हो चुका था, लेकिन वो हार नहीं मानता। बल्कि हम देखते हैं कि ट्रोल किंग ने यहाँ पर अपने कुछ आर्मी सोल्जर्स की एनर्जी एब्सॉर्ब करना शुरू कर दी थी, जिसकी वजह से वो खुद को ताकतवर कर चुका। वो यहाँ अपनी सारी पावर्स को अपने वेपन पर पिलाते हुए तेजी के साथ यहाँ हाउचेन की तरफ बढ़ना शुरू कर चुका और वो गुस्सा होते हुए कहता है कि मैं ऑस्ट्रन ग्रिफन को जान से मार डालूंगा, फिर चाहे मुझे रोकने के लिए मेरे रास्ते में कोई भी आए। यहाँ पर हाउचेन को बचाने के लिए हम देखते हैं कि फ्लेम गार्ड और आइस गार्ड तेजी के साथ आगे बढ़ते हुए यहाँ ट्रोल किंग के सामने आ गए और ये तीनों सीधे जाकर एक दूसरे से टकरा जाते हैं, जिसकी वजह से वहां पर एक बहुत बड़ा एनर्जी ब्लास्ट हो गया। चारों तरफ धुआं हो चुका था, किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि कौन आखिर इस अटैक को सर्वाइव कर चुका होगा। पर तभी अचानक हमें यहाँ पर ट्रोल किंग की आवाज सुनाई देती है, जो कि चिल्लाते हुए कह रहा था कि मुझे जान से मारना है, ऑस्ट्रन ग्रिफन मरेगा, वो नहीं बच सकता। यह ट्रोल किंग को जिंदा देखकर तो हाउचेन अपने साथियों से कहता है कि चलो एक साथ हमला करो और इस आदमी को जान से मार डालो। हाउचेन का यह हुक्म सुनकर तो वो सब लोग ही एक साथ आगे की तरफ बढ़ते हुए ट्रोल किंग पर अटैक कर चुके थे। पर तभी अचानक ट्रोल किंग अपनी बहुत सारी एनर्जी एक साथ इकट्ठा करते हुए वहां पर एक बहुत बड़ा एनर्जी ब्लास्ट कर देता है, जिसके इफेक्ट के कारण सब लोग पीछे की तरफ घसीटे गए। और इससे पहले कि यहाँ इन लोगों को ज्यादा इंजरीज हो पाती, तभी अचानक हाउचेन ने हानियों को आवाज दे दी, जहां हाउचेन हानियों से कहता है कि अपने दोस्तों को प्रोटेक्ट करो। हाउचेन की ये बात सुनकर हानियों ने अपनी सोल फर्नेस का इस्तेमाल करते हुए फर्नेस से सब लोगों के आसपास एक शील्ड क्रिएट कर ली थी, जिस टेक्निक को वो ब्लेसिंग ऑफ लाइट का नाम देता है। ये शील्ड इफेक्ट काफी ज्यादा कमाल का था, लेकिन उस एनर्जी के सामने ज्यादा देर टिक नहीं पाती। सारी शील्ड यहाँ पर डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। हाउचेन हानियों को आवाज देते हुए कहता है कि हानियो क्या तुम ठीक हो? जहाँ पर हानियो धुएं के अंदर से बाहर आते हुए कहता है कि हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
हानियों को जिंदा सलामत देखकर हाउचेन तेजी के साथ आगे बढ़ते हुए ट्रोल किंग पर अटैक करने जा रहा था, जहां पर हम देखते हैं कि ट्रोल किंग ने अपने हाथ का इस्तेमाल करते हुए तेजी के साथ हाउचेन पर प्रेशर बनाना शुरू कर दिया। साथ ही साथ वो हाउचेन से कहता है कि तुम मेरे सामने कुछ नहीं कर सकते, तुम लोग बस मामूली से इंसान हो जो कि कीड़े मकोड़ों से ज्यादा कुछ नहीं। हाउचेन को यहाँ पर तकलीफ में देखकर तो कैरन को गुस्सा आ गया और वो फौरन से अपने सिक्स पाथ सर्कुलेशन टेक्निक को एक्टिवेट कर लेती है, जहां पर उसने अपने समसारा डैगर का इस्तेमाल करते हुए फौरन से उस ट्रोल किंग के हाथ पर हमला कर दिया और वो उसके हाथ को ही काट देती है, क्योंकि कैनन ये बर्दाश्त बिल्कुल नहीं कर सकती कि उसके लवर को कोई भी चोट पहुंचाने की कोशिश करे। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो ट्रोल किंग तो पूरी तरीके से पागल हो चुका था, जो कि एक बार फिर से आगे की तरफ आते हुए अपने हाथ को रीजनरेट करना शुरू कर देता है। साथ ही साथ वो चिल्लाते हुए कह रहा था कि मैं ऑसन ग्रिफन को जान से मार डालूंगा। यह ट्रोल किंग को एक बार फिर से आगे की तरफ आता हुआ देखकर कैरन हाउचन से कहती है कि शायद मुझे अपने सिक्स पार्ट सर्कुलेशन टेक्निक को एक बार फिर से यूज करना होगा। पर हाउचन ने फौरन से कैरन को यहीं पर रोक दिया और वो आगे की तरफ आते हुए कहता है कि मुझे जो गॉडेस ऑफ लाइट की तरफ से टेक्निक मिली थी, लगता है कि आज मुझे उसका इस्तेमाल करना ही होगा। जो कहते हुए हाउचेन ने सोर्ड ऑफ लाइट का इस्तेमाल करते हुए कई सारी एनर्जी एक साथ इकट्ठा कर ली थी, जिससे वो वहां पर एक तरह के फॉर्मेशन को क्रिएट करना शुरू कर देता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि हाउचेन ने काफी कूल तरीके से अपने judgement of glory sun technique का इस्तेमाल करते हुए ट्रोल किंग पर अटैक कर दिया। जो अटैक इतना ज्यादा ब्रूटल था कि इस अटैक से टकराने के बाद तो ट्रोल किंग दर्द से चिल्लाना शुरू कर देता है। इवन कि वहां पर मौजूद नॉर्मल ट्रोल्स तो फौरन से राख में बदल गए। इस बहुत ही खतरनाक पावर ब्लास्ट को देखकर तो लिंसुआन भी सरप्राइज होते हुए कहता है कि ये क्या एक गॉड की पावर है। जबकि दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हाउचेन ने इस पावरफुल टेक्निक का इस्तेमाल तो कर दिया था, पर यह उसे काफी ज्यादा कमजोर कर देती है, जिसकी वजह से वो बेहोश होता हुआ नीचे की तरफ आ गिरा। अभी लिंसुआन तेजी के साथ जंप करते हुए अपने लीडर को यहाँ कैच कर लेता है। हाउचेन वापस से होश में तो आ चुका था, पर उसकी हालत बहुत ही खराब थी। कैरन तो तेजी के साथ आगे बढ़ते हुए सीधा हाउचेन के गले जाकर लग गई, जबकि दूसरी तरफ पहाड़ी के ऊपर देखते हैं कि अचानक वहां से काफी ज्यादा एनर्जी अनलीश होना शुरू हो गई है। ये सारी की सारी एनर्जी हवीवी की बॉडी से निकल रही थी, क्योंकि उसने खुद को इवॉल्व कर लिया, उसका फोर्थ हेड बाहर निकल आया है, जिसकी वजह से वो काफी ज्यादा कूल और पहले से बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा था। लेकिन ये सब अभी खत्म नहीं हुआ, क्योंकि दूसरी तरफ से अचानक वहां पर एक बड़ा सा पोर्टल भी ओपन हो जाता है, जिसके अंदर से थ्री अनडेड किंग्स निकलकर बाहर आ गए। हाउचेन तो पहले ही इन अनडेड किंग्स से एक बार मिल चुका है, जबकि दूसरी तरफ वो अनडेड किंग्स भी यहाँ पर हाउचेन को देखकर कहते हैं कि एक बार फिर से हम लोगों की मुलाकात हो गई। और इसी खतरनाक सस्पेंस वाले सीन के साथ हमारा ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।